दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका फिर से आप ही के चैनल Usha Ki Kiran में। दोस्तों आज हम बात करेंगे Ashok Leyland की काफ़ी बेहतरीन बस के बारे में, जो कि सिटी राइड के लिए, इंट्रा सिटी राइड के लिए और सिटी बसेस के लिए काफ़ी बेहतरीन बस है। दोस्तों आज मैं आपको एक खुशी की बात बता देना चाहता हूं सबसे पहले कि इसको मध्य प्रदेश सरकार ने इस बस को इंदौर शहर के अंदर माननीय मुख्यमंत्री कमलनाथ जी के द्वारा इन बसों को सौगात के रूप में आज दिया गया। इन बसों के बारे में मैंने वहाँ पे देखा तो मैंने सोचा क्यों ना इसकी जानकारी मैं आपको दे देता हूँ। तो दोस्तों Ashok Leyland की ये जो बसें हैं इनका टेक्निकल स्पेसिफिकेशन की अगर बात करें तो इसके अंदर आपको सिक्स सिलेंडर इंजन मिलता है, सीआरएस डीजल इंजन होता है, बी एस फोर नॉर्म्स पे ये काम करता है, जिसके अंदर हमें एक सौ पैंसठ किलोवाट का पावर मिलता है, यानी कि दो सौ इक्कीस एच पी का पावर मिलता है चौबीस सौ आर पी एम के आसपास, और आठ सौ एन एम का बेहतरीन टॉर्क मिल जाता है। क्योंकि दोस्तों सिटी राइड और सिटी बसेस के रूप में इन बसों को यूज किया जाना है तो इन बसों के अंदर काफ़ी सारे फीचर्स और काफ़ी सारे कंफर्ट का कंपनी की तरफ से ख्याल रखा गया है। हम अंदर चल के कंपनी के द्वारा इन बसों को स्पेशली डिज़ाइन किया गया है BRTS system के लिए। BRTS system मतलब कि बस रैपिड ट्रांजिस्टन ट्रांजिट जो सिस्टम है, जो कि आजकल मेट्रो सिटीज़ के अंदर चलाया जा रहा है, उनके लिए ख़ास तौर से इन बसों को डिज़ाइन करके कंपनी के द्वारा दिया गया है। Aictsl जो है इंदौर शहर के अंदर जो बसेस ड्राइव करने वाली, जो सर्विस देने वाली जो गवर्नमेंट की जो संस्था है, उसके अंदर इन बसों को चलाया जाना है। तो दोस्तों इसके अंदर आपको फ्रंट में और रियर में <clears throat> एयर सस्पेंशन मिलेगा। इसके अंदर ऑटोमेटेड और मैनुअल ट्रांसमिशन दोनों ही प्रकार के ऑप्शंस होते हैं। अंदर अगर हम चलते हैं तो फिलहाल एक सिटी बस है जिसके अंदर जो पैसेंजर है उनकी काफ़ी सारी सुविधाओं का इसके अंदर ख्याल रखा गया है। जैसे कि पहली बार मेरे ख्याल से किसी सेट सिटी बस के अंदर सीट्स के ऊपर एक कुशन दिया गया है। साथ ही काफ़ी सारे यहाँ पर आपको ग्रैब हैंडल्स मिल जाते हैं जो कि पैसेंजर को जर्नी के दौरान पकड़ने के लिए सहायता करते हैं। दूसरा, इसके अंदर आपको एयर कंडीशन जैसी सुविधा मिल जाती है। फिलहाल ये जो आई बस के रूप में चलाई जा रही है बस, इसके अंदर आपको एयर कंडीशन तो मिल ही रहा है। इसके अंदर दोस्तों two ninety five eighty R by साढ़े बाईस इंची के टायर मिलेंगे, पावर स्टीयरिंग मिलेगा। ड्राइवर को सारी की सारी इन्फॉर्मेशन उसको ऑनबोर्ड शो हो सकेगी। साथ ही उसको किसी भी प्रकार का अनाउंसमेंट करना है, उस सारे उन सारी चीज़ों के जो फंक्शन हैं वो सारे के सारे यहाँ पर ड्राइवर के पास में मिल जाते हैं। ड्राइवर के कंफर्ट के लिए यहाँ पे काफ़ी बड़ा सारा जो है सनवाइज़र मिलता है, ग्लास मिलता है जिससे कि पीछे के पैसेंजर्स का वो ख्याल रख सके। एक सेपरेट उसको पंखा भी मिल जाता है। इस बस के ग्रॉस व्हीकल वेट की बात करें दोस्तों तो लगभग सोलह हज़ार दो सौ के जी का इसका ग्रॉस व्हीकल वेट है। और इसके अंदर <clears throat> अगर हम व्हील बेस के बारे में बताएं तो लगभग छः हज़ार एम एम का व्हील बेस मिलता है, जिससे कि बस की जो राइडिंग है, बस की जो ड्राइविंग है वो काफ़ी अच्छी होती है। वहीं इसके अंदर जो ब्रेक्स हैं वो आपको यहाँ पर फुल एयर ब्रेक मिलते हैं, dual line with ABS system के साथ में आते हैं, क्योंकि सिटी के अंदर इन बसों को चलाया जाना है तो इसके अंदर एबीएस जैसी फैसिलिटी भी मिल जाती है। इसके अंदर दोस्तों अगर हम सीटिंग कैपेसिटी की बात करें तो 38 प्लस डी यानी कि 38 से 40 लोगों के आसपास की, और अलग-अलग कई प्रकार के सीटिंग अरेंजमेंट यहाँ पे हो सकते हैं। कंपनी के द्वारा इनको अलग-अलग ज़रूरत के अनुसार सीटिंग अरेंजमेंट को भी व्यवस्थित करके यहाँ पे दिया जा सकता है। तो काफ़ी बेहतरीन बस है दोस्तों, इंटीग्रेटेड यहाँ पर आपको जो है क्या नाम है सारे के सारे इन्फॉर्मेशंस और वो मिल रहे हैं, यानी कि सेफ्टी के काफ़ी सारी चीज़ों का ख्याल रखा गया। जगह जगह पर आपको ग्लास तोड़ने के हैमर्स लगाए गए हैं, इनकेस किसी भी प्रकार की इमरजेंसी है तो आप उनको ग्लास को ब्रेक कर सकते हैं। काफ़ी बड़े बड़े ग्लास हैं जिनसे कि रोशनी और हवा, हवा तो खैर नहीं आएगी क्योंकि एयर कंडीशन बस है, पूरी पैक रहेगी ये, और एसी काफ़ी पावरफुल है। बस का जो फ्लोर है वो नॉन स्किड फ्लोर यहाँ पर दिया गया है। काफ़ी बेहतरीन बस का आउटलुक है। आई बस की बेजिंग यहाँ पे दिख रही है क्योंकि इसको इंदौर में चलाया जाना है। और फ्यूल एफिशिएंसी के बारे में तो दोस्तों यही है कि साढ़े तीन से चार या साढ़े चार तक का ये माइलेज दे सकती है, क्योंकि इतने बेहतरीन पावर के साथ में ये बस आ रही है। एस सीरीज का इसके अंदर six cylinder C R S engine मिलता है Ashok Leyland का। तो दोस्तों एक ये छोटा सा रिव्यू था, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगा। काफ़ी बेहतरीन बसें हैं जिनको कि हर शहर अपनी सिटी बसेस के रूप में यूज करना चाहता है। तो इंदौर शहर को भी आज ये सौगात मिली है माननीय मुख्यमंत्री कमलनाथ जी के द्वारा। तो मैंने सोचा इस जानकारी को मैं आपको शेयर करूं। अगर आप चाहते हैं Ashok Leyland की बस तो आपके शायद हो सकता है ये स्पेसिफिकेशन और ये चीज़ें जो है काम आ सकती हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं दो डोर मिलते हैं, BRTS system के अनुसार इनको डिज़ाइन करके बनाया गया है। तो यही है दोस्तों आज के लिए एक छोटा सा रिव्यू। इंजन की स्पेसिफिकेशंस वगैरह सारे के सारे आपको सेम मिलने वाले हैं। एयर कंडीशन वगैरह आपको ऑप्शनली यहाँ पे लेने का प्रोविज़न होता है। और लंबाई चौड़ाई तो यही है Ashok Leyland की बसेज की। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगा ये रिव्यू। अगर पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा, और पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो आज के लिए इतना, कल फिर मिलूंगा। जय हिंद, जय भारत।